हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? तो यार आज के इस वीडियो में बात करेंगे important questions from the chapter outcomes of democracy. Video में आगे बढ़ने से पहले गाइस मैं बता दूं, मैंने class 10 science के हर एक चैप्टर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की वीडियोस बना दी है। तो अगर अभी तक उन सारे वीडियोस को तुमने नहीं देखा है तो यार चैनल पे जाकर सारे वीडियोस देख सकते हो। चैनल पे मैंने एक प्लेलिस्ट भी बनाया है, वहाँ से तुम class 10 science के हर एक चैप्टर को ईजिली एक्सेस कर सकते हो। और जैसा कि आप सभी जानते हैं गाइज, हम आगे जितने भी वीडियोस डालेंगे या अभी तक हमने जितने भी वीडियोस डाली हैं वो सारे के सारे आपके रिड्यूस सिलेबस पे बेस्ड हैं, यानी 2021 board examination के पर्सपेक्टिव से सारे वीडियोस हैं। तो अगर तुम चैनल पर नए हो और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल वाले नोटिफिकेशन बेल को दबाओ ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन तुम्हें मिलती रहे। तो चलो आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं 1 मार्क्स के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस की। क्वेश्चन है, which of the following statement is against the spirit of democracy. तो इन सभी स्टेटमेंट में से कौन सा स्टेटमेंट डेमोक्रेसी के खिलाफ है? ऑप्शंस हैं A, democracy promotes equality among citizens, B, it enhance the dignity of individual, C, it does not allow room to correct mistakes, D, it provides method to resolve conflicts. तो इसका आंसर है C, it does not allow room to correct mistakes. Guys मैं बता दूं, वीडियो में जब भी क्वेश्चन आ गया है तो पॉज करके अपने से आंसर देने का कोशिश करना, और 5 मार्क्स या 3 मार्क्स का क्वेश्चन है तो साथ ही साथ आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस करने का कोशिश करना, नोटबुक निकाल के खुद से आंसर लिखने की कोशिश करना, उसके बाद आंसर मैच कर लेना। मिलता जुलता आंसर होना चाहिए, एग्जैक्ट आंसर हो कोई ज़रूरी नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following factors is often missing from a non democratic government. इन सभी ऑप्शंस को देख के आपको बताना है कि कौन सा फैक्टर नॉन डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट में मिसिंग है जो आपको नॉन डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट में नहीं देखने को मिलेगा। तो ऑप्शंस हैं A accountability, B responsibility, C transparency, D all of this. तो आंसर है D all of this. Next question है, in actual life democracies do not appear to be very successful in options A reducing economic inequalities, B maintaining dignity of each individual, C ensuring equality to all, D all of the above. तो इसका आंसर है A reducing economic inequalities. Next question है, in the context of assessing democracy which among the following is the odd one out. Democracy needs to ensure A free and fair election, B dignity of the individual, C majority rule, D equal treatment before law.
तो इसका आंसर है C majority rule. Next question है, most democracies have failed on which of the following issue. Democracy किस चीज़ में फेल्ड हो जाती है, किस इशू में फेल्ड हो जाती है? A corruption, B removal of poverty, C political equality, D both A and B. तो इसका आंसर है D both A and B. अब बात करते हैं थ्री मार्क्स के शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस की। क्वेश्चन है, democracies have a greater success in setting regular free and fair election, analyse the statement. इस स्टेटमेंट को आपको एनालाइज करना है। थ्री मार्क्स का क्वेश्चन है गाइस, तो आपको थ्री पॉइंट्स देने हैं ताकि आप फुल मार्क्स स्कोर कर सको। जितने भी एसएसटी में जितने मार्क्स के क्वेश्चन है उतने पॉइंट्स मिनिमम आपको देने ही हैं। तो इस, इस क्वेश्चन का आंसर आप ट्राई करें कि तीन पॉइंट्स में ले लिखें, पैराग्राफ में आंसर ना लिखें कभी भी एसएसटी में। तो ये है इसका आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, analyse any three values that make democracy better. तीन वैल्यूज को एनालाइज करना है जो कि डेमोक्रेसी को बेटर बनाती हैं। तो ये है इसका आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, democracy is accountable and responsive to the needs and expectations of the citizens. Democracy जो है वो जवाबदेह है और जिम्मेवार है सिटीजन्स के नीड्स एंड एक्सपेक्टेशंस के लिए। इस स्टेटमेंट को आपको इवेल्युएट करना है। तो ये है इसका आंसर। तो अब बात करते हैं गाइस फाइव मार्क्स के लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस की। तो क्वेश्चन है, democracy is best suited to produce better results. इस स्टेटमेंट को आपको बताना है कि क्यों डेमोक्रेसी बेस्ट सूटेड है to produce better results. Five marks का क्वेश्चन है गाइस, आपको फाइव पॉइंट्स देने हैं इस पे।
तो ये है इसका आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, democracy stands much superior to any other form of government in promoting dignity and freedom of the individual. Justify this statement. ये है इसका आंसर। क्वेश्चन है, describe any five features of democracy. Democracy के पांच फीचर्स को आपको डिस्क्राइब करना है। तो ये है इसका answer. So thanks for watching guys. उम्मीद है दोस्तों कि आप सभी की पढ़ाई बिल्कुल अच्छी चल रही है। इसके पीछे के सारे वीडियोस तुमने नहीं देखे हैं तो यार चैनल के प्लेलिस्ट में जाओ, वहाँ से तुम इजीली सारे सब्जेक्ट के Chapterwise इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की वीडियोस एक्सेस कर सकते हो, देख सकते हो आसानी से। अगर चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो यार सब्सक्राइब करके बगल वाले नोटिफिकेशन बेल को दबा दो ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन तुम्हें मिलती रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में।